ये हेलो नमस्ते गाइस। तो कैसे हैं सब लोग? आई होप सब लोग बढ़िया ही होंगे। तो लास्ट लेक्चर में हमने क्या देखा था, अमेज़न डायनमो डायनामो डीबी जो होता है वो कैसे वर्क करता है, उसको हमने उसका प्रैक्टिकल भी हमने क्रिएट किया था, प्रैक्टिकल है हमने अमेज़न डीबी, ठीक है। तो अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप एक बार चेक कर लीजिए। तो आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे Elastic Beanstalk, one of the most used service Elastic Beanstalk, ठीक है। Elastic Beanstalk स्टार्ट करने से पहले हम पहले जानेंगे वाई Elastic Beanstalk, क्यों हम Elastic Beanstalk यूज़ करते हैं। क्योंकि ऑलरेडी अगर हमारे पास हम लोग E C two instance create करके हमारा जो वेब सर्वर है वो सारे सब कुछ हम डिप्लॉय करते हैं, तो फिर, फिर Elastic Beanstalk का यूज़ कहाँ पे होता है, तो ये सारी चीज़ें फर्स्ट हम जानेंगे, देन हम Elastic Beanstalk के ऊपर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। ये थ्योरेटिकल पार्ट होगा इस, इस वाले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उसका प्रैक्टिकल करेंगे, ठीक है। <clears throat> तो ठीक है, तो कोई भी वेब एप्लीकेशन जो है अगर हमको डिप्लॉय करना है सर्वर पे, तो उसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होती है। डिप्लॉय कब भी अब हम करते हैं, मैन्युअली कर रहे हैं, तो हमको फर्स्ट करना, अगर in terms of AWS की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो फर्स्ट हमको क्या करना पड़ेगा, aws का अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। सेकंड थिंग, आपको क्लाउड सर्विस जो है उसकी लेनी पड़ेगी। फिर जो अपन, अपना जो मेन है, आपका जो वेब सर्वर एप्लीकेशन है, सॉरी, वेब एप्लीकेशन जो है उसको आपको रेडी करना पड़ेगा, उसका कोडिंग हो गया, सारी चीज़ें जो है आपको वहाँ पे करना पड़ेगा। फिर उसको जो आपने कोड क्रिएट किया है उसको पैकेज करके, अगर सब फॉर एग्जांपल अगर आपने जावा प्रोजेक्ट क्रिएट किया है तो आपको उसको पैकेज, पैकेज करके उसको जार या फिर वॉर, वॉर जो होता है वेब एप्लीकेशन एंड जार जो होता है वो से, मतलब सिंगल एप्लीकेशन होता है, ठीक है। तो वो आपको पैकेज करना पड़ेगा। फिर आपको आपका जो एप्लीकेशन है उसका ऑटो स्केलिंग, जब आपको रिक्वायरमेंट है तब ऑटो ऑटोमेटिकली स्केल अप और स्केल डाउन होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जो हमको मैन्युअली हमको सारी चीज़ें सेट करनी पड़ती है। और साथ में ही हमको लोड बैलेंसर जो होता है, जब आपके एप्लीकेशन पर लोड आएगा तो ऑटोमेटिकली एक सर्वर से दो सर्वर, दो सर्वर से तीन सर्वर, तीन सर्वर से चार सर्वर, मतलब depending on your requirement, so that मतलब आपका जो एप्लीकेशन है वो डाउन टाइम या फिर जो आपका जो कभी कभी हम कुछ एप्लीकेशन हम फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट एक कोई एक वेबसाइट ले लीजिए, अगर हम कभी कभी सर्च करते हैं तो उसको लोड होने में टाइम लगता है। और वही अगर हम गूगल सर्च करते हैं, अदरवाइज यूट्यूब सर्च करते हैं, तो इसमें थोड़ा सा उसके as compare to the government side ये जो है थोड़ा सा कम टाइम लेता है। तो इसके पीछे क्या रीज़न होता है, तो वहाँ पे उन लोगों ने जो गवर्नमेंट साइट ये ड्रॉबैक बोल सकते हैं या फिर उस जो हो अब वो उसके बारे में हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो उनके जो लोड बैलेंसर, जो बैलेंसिंग जो होता है, मतलब जो एप्लीकेशन जो है उसको लोड बैलेंसर उसका उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी हमको देखना पड़ता है। और नेक्स्ट थिंग जो है सिक्योरिटी ग्रुप, ये भी आपको बहुत कंसर्न होता है सिक्योरिटी को कौन <clears throat> कुछ पॉलिसीज आपको लगाना है, कुछ ये सारी चीज़ें भी हमको मैनुअली सेट करनी होती है। और अगर आप AWS के थ्रू जा रहे हैं तो आपको रीजन भी सेलेक्ट करना होता है। फॉर एग्जांपल अगर आपका एप्लीकेशन इंडिया में वर्क कर रहा है तो ऑब्वियसली आपको इंडिया का रीजन ही सेलेक्ट करना पड़ेगा, सो दैट तो आपका जो एप्लीकेशन है आपको ईजिली और फास्ट एक्सेस हो पाए, ठीक है। ये ये मैंने कुछ मेन मेन पॉइंट्स जो है मैंने आपको बताई है, ये रिक्वायरमेंट होती है अगर आप मैनुअल प्रोसेस कर रहे हो वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट करने के लिए। और तो फिर अगर इससे अपना काम हो रहा है तो हम Elastic Beanstalk के लिए क्यों जा रहे हैं? हम लोग manually E C two instance create कर रहे थे, एस थ्री एस थ्री पे अपना जो पैकेज एप्लीकेशन है उसको हम अपलोड करके फिर बाद में उसको हम रन कर रहे थे, स्टैटिक वेबसाइट हो गया कुछ, मतलब ऐसे हम कर ही रहे थे, हमारा काम चल ही रहा था। तो ये छोड़ के हम Elastic Beanstalk की तरफ क्यों जाए? तो Elastic Beanstalk क्या होता है? Elastic Beanstalk जो है वो काम करता है platform as a service. Platform as a service क्या होता है, अगर आपने नहीं देखा तो मैंने फर्स्ट बहुत मतलब एक महीना पहले मैंने एक वीडियो डाला था, तो आप एक बार चेक कर सकते हो, ठीक है। तो प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस क्या होता है, मतलब AWS बेसिकली जो है वर्क करता है IaaS, मतलब infrastructure as a service. Infrastructure as a service मतलब आपको एक इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करके देगा। फॉर एग्जांपल मुझे ई सी टू इंस्टेंस बनाना है तो एक इंफ्रास्ट्रक्चर दे देगा, सॉरी, तो इंफ्रास्ट्रक्चर दे देगा, तो आप जिसके कारण आप E C two instance easily create कर सकते हैं। अगर आपको कुछ स्टोरेज लगाना है तो आप एस थ्री यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज आपको जो है जो जो आपको यूज़ करना है सारी चीज़ें जो है इंफ्रास्ट्रक्चर आपको बना के देगा AWS, और आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप बना सकते हो। ये होता है इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। तो प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस क्या होता है? तो प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस में क्या होता है, AWS जो है एक आपको प्लेटफॉर्म देगा, मतलब फॉर एग्जांपल अगर आपका एक वेब एप्लीकेशन है, आपको उसको डिप्लॉय करना है, आपको आपका एक वेब एप्लीकेशन उसको डिप्लॉय करना है और आपको ये सारी चीज़ें जो है aws जो ई सी टू इंस्टेंस है, क्लाउड सर्विसेज, आपको प्रिपेयरिंग, पैकेजिंग, बाद में ऑटो scaling, लोड बैलेंसिंग, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको करनी नहीं है। <clears throat> आपको सिर्फ क्या करना है, आपको सिर्फ फोकस करना है आपके जो एप्लीकेशन है उसका कोडिंग हो गया, उसका, उसका जो परफॉर्मेंस है, इस, इस चीज़ों पे ही आपको ध्यान देना है। ये सारे बाकी सर्वर क्या करेगा, सर्वर कैसे उसका मेंटेन करना है, ये सारी चीज़ें आपको उसके झंझट जो है आपको नहीं चाहिए। तो इन दिस केस आप क्या करोगे, Elastic Beanstalk के Beanstalk के साथ जा सकते हो। तो Elastic Beanstalk अगर आप यूज़ करते हो तो aws एक platform दे देता है जहाँ पे आप सर्वर भी आपका जो होता है सर्वर भी aws से हैंडल करेगा, उसके पैचिंग हो गई, उसके वो उसके पैचिंग हो गई, उसकी सिक्योरिटी हो गई, scale up, scale down, load balancing. अगर आपको लगता है कि आपका जो आप, आपने एक कोड आपने डिप्लॉय कर दिया और उसका आप गलती से आपका कुछ चेंजेस आपका मिस्टेक हो गया, तो आपको ईजिली रोल बैक भी करना है या फिर रोल अप भी करना है, तो ये सारी चीज़ें जो है आप ईजिली कर सकते हो बाय यूजिंग Elastic Beanstalk. यहाँ पे आपको मैनुअल प्रोसेस करनी नहीं पड़ेगी, आपको सिर्फ देना है वहाँ पे आपका कोड। जैसे ही कोड दोगे आप वो ऑटोमेटिकली उसका इन्वायरमेंट क्रिएट करेगा। फॉर एग्जांपल आपने जावा का कोड दिया, कुछ आपका जावा बेस एप्लीकेशन है, आपने दे दिया, वहाँ पे आपको सिर्फ क्या करना है, आपको फाइल या फिर आपका जो कोड है वहाँ पे देना है, ऑटोमेटिकली इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, यह हो गया और ओवरव्यू ऑफ द Beanstalk. ठीक है, तो अभी देखते हैं उसके अंदर क्या क्या फीचर्स हमको मिलते हैं। फर्स्ट है कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगर इन्वायरमेंट सेटिंग, मतलब आपको कौन सा, आपको यहाँ पे सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि ई सी टू इंस्टेंस में हमको लिनक्स ही चाहिए या विंडोज़ ही चाहिए, ये ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे ज़्यादा सोचनी नहीं, मतलब आपको उसके अंदर आप, अगर आपका जो वेब एप्लीकेशन है रैम पे ज़्यादा वर्क करता है, रैम के रिलेटेड ज़्यादा टास्क है उसके, तो आपको यहाँ पे सोचने की ज़रूरत नहीं है कि हम मैं कौन सा वाला सर्वर लूँ, कौन सा ये, ये सारी चीज़ें जो है aws वो भी कॉस्ट ऑप्टिमाइज जो होता है, मतलब कॉस्ट इफेक्टिव होता है, मतलब कॉस्ट के अकॉर्डिंग आपका सारी चीज़ें होती है। ज़्यादा कॉस्ट वाला भी नहीं लेगा, ज़्यादा नीचे वाला भी नहीं लेगा, जो आपको फुल रिक्वायरमेंट है वही लेगा। ठीक है, फिर आपका जो डोमेन है, आप कंपनी में काम कर रहे हैं तो हर कंपनी का अलग अलग डोमेन होता है। डोमेन क्या होता है, डोमेन होता है एक, एक पर्टिकुलर मतलब डोमेन के अंदर जितने भी आपके जो लैपटॉप्स हो गए, सर्वर्स हो गए, व्हाट एवर द डिवाइस है ना, ये सारे डोमेन एक ही डोमेन में कनेक्टेड होते हैं, सो दैट इंटरनली आपका जो सिक्योरिटी है ज़्यादा बड़ी बनी रहती है बाय यूजिंग द डोमेन. ठीक है, तो डोमेन कॉन्फ़िगरेशन जो है आपका वो भी हम ईजिली कर सकते हैं बाय यूजिंग Elastic Beanstalk.
सिक्योर योर एप्लीकेशन, जो आपकी सिक्योरिटी है यहाँ पे आपको उसके रिगार्डिंग भी कंसर्न नहीं करना पड़ेगा। इजीली aws जो है ऑटोमेटिकली वो, अगर आप बीनस्टॉक के साथ जा रहे हो तो सारी चीज़ें aws से देखेगा। बैकअप एंड डिजास्टर रिकवरी, ये मेन चीज़ होती है। किसी भी एप्लीकेशन आप रन कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अगर कभी मान लीजिए आपका एक डेटा सेंटर है aws या कोई भी डेटा सेंटर रहने दे, कुछ नेचुरल डिजास्टर की वजह से या फिर कुछ प्रॉब्लम की वजह से आपका जो है जो डेटा है लॉस हो गया, तो यहाँ पे आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि aws जो है वह कम से कम थ्री टू फोर बैकअप जो है अलग-अलग रीजन में, अलग-अलग अवेलेबिलिटी जोन में ऑलरेडी उसका जो बैकअप होता है ऑलरेडी होता है। तो आपको यहाँ पे वो भी कंसर्न नहीं होता है बैकअप क्या होगा मेरा, अगर सपोज मेरा डेटा सेंटर aws का डेटा सेंटर ही उड़ गया वो एक फॉर एग्जांपल, तो मेरा डेटा कहाँ चले जाएगा, तो ये भी कंसर्न करने की ज़रूरत नहीं है, aws उसको हैंडल कर लेगा। अपडेट एंड रोल बैक, आपने कुछ अपडेट किया और आपको लगता है एक, एक, एक दो दिन के बाद आपको लगता है कि कुछ बग्स आ रहे हैं उसके अंदर, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो आपको रोल बैक करना है, तो आप यहाँ पे रोल बैक का ऑप्शन भी आप यहाँ पे ईजिली कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट थिंग जो है, जैसे कि मैंने बताया, Elastic Beanstalk uses a platform as a service. तो इसमें platform AWS platform provide करेगा, उसके अंदर अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर है सब कुछ आप, आपको कौन सा सर्वर सेलेक्ट करना है ये भी aws डिसाइड करेगा, आपको कौन सा जो लोड बैलेंस है आपको कब स्केल अप करना है स्केल डाउन करना है ये भी aws डिसाइड करेगा। पैचिंग हो गया, कुछ सर्वर के रिलेटेड पैचिंग हो गया, अपडेट्स हो गया, कुछ कुछ ये सारी चीज़ें जो है सिक्योरिटी कंसर्न हो गए, सारी चीज़ें जो है aws हैंडल करेगा। आपको सिर्फ एक, आपका जो एप्लीकेशन है एप्लीकेशन का कोड आपको देना है, दैट्स इट। तो आपको कैसे करना है वो हम प्रैक्टिकल में देखने वाले हैं। तो नेक्स्ट थिंग जो है एप्लीकेशन वर्जन। तो एप्लीकेशन वर्जन क्या होता है, फॉर एग्जांपल मैंने आज एप्लीकेशन फॉर एग्जाम्पल वर्जन 1.1 मैंने आज पुश किया और नेक्स्ट डे मुझे पुश करना है 1.2 पुश करना है, तो मुझे ये सारी चीज़ें जो है मैनुअली अगर करता तो मुझे फिर से उसको उसको जो वन पॉइंट वन को मुझे चेंज करके फिर वन पॉइंट टू डालना पड़ेगा, तो ये सारे लेंथी प्रोसेस होते हैं। तो यहाँ पे आपको उतने, उतने टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती, ईजिली आप यहाँ पे वर्जन अप, वर्जन अपग्रेड भी और डाउनग्रेड भी कर सकते हो, ठीक है। इन्वायरमेंट कॉन्फ़िगरेशन, तो इन्वायरमेंट कॉन्फ़िगरेशन इसमें क्या क्या है, <clears throat> ये Elastic Beanstalk यूज़ करते हो तो मैनेजमेंट कंसोल जो है aws का, उसके थ्रू भी आप इसको एक्सेस कर पाते हो। AWS C L I command line interface जो होता है उसके थ्रू भी आप एक्सेस कर पाते हो, ठीक है।
तो सी एल आई क्या होता है आपको, अगर आपको लग रहा है तो जैसे for example command line interface, मतलब जैसे कि लिनक्स में हम कमांड डाल के मतलब फॉर फॉर एग्जांपल कमांड डाल के हम एक्सेस कर पा रहे थे, वैसे ही मतलब स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पे ग्राफिकल इंटरफेस जो होता है सी एल आई में नहीं होता है, यहाँ पे सिर्फ आप कमांड के थ्रू सारी चीज़ें करते हो। आपको आपको कुछ एस थ्री बकेट भी चाहिए तो आप कमांड के थ्रू ही वहाँ पे सी एल आई में, फॉर एग्जांपल आपको ई सी टू इंस्टेंस भी चाहिए तो आप through the command only you have to execute everything, ठीक है। AWS मैनेजमेंट कंसोल क्या होता है, तो AWS मैनेजमेंट कंसोल जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं ये वाला, तो ये हो गया AWS मैनेजमेंट कंसोल, ठीक है। ये हो गया AWS मैनेजमेंट कंसोल। ये होता है ग्राफिकल इंटरफेस, तो ये दिखने में थोड़ा सा अच्छा दिखता है, और ये AWS सी एल आई जो होता है वो थोड़ा सा मतलब hard to use, hard to use नहीं बोल सकते, लेकिन थोड़ा सा ग्राफिकल इंटरफेस नहीं रहने की वजह से लो ह्यूमन नेचर होता है कि जितना अगर आपको ऐसा पिक्चर दिख रहा है या ऐसा कुछ लोगों भी दिख रहा है तो आपको लगता है ओ चलो कुछ तो है। तो वही अगर मैंने सी एम डी ओपन करके अगर वही टास्क अगर मैं कर रहा हूँ, <clears throat> सी एम डी यूज़ कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल, सारी चीज़ें अगर मैं यहीं से अगर फॉर एग्जांपल मुझे अभी कंट्रोल पैनल ओपन करना, कंट्रोल पैनल में मेरे कौन से कौन से ऐप है इंस्टॉल, वो मुझे देखना है, ठीक है, मुझे करना है ऐसे, तो मुझे कमांड के थ्रू मैं ऐसे डायरेक्टली यहाँ पे आ, आ गया, ठीक है। तो ये सारी जो होते हैं ये होता है कमांड लाइन इंटरफेस। मुझे जो चीज़ें करनी है मैं कमांड के थ्रू ही करूँगा। मुझे मेरे पीसी का होस्ट नेम देखना है, तो होस्ट नेम देखने के लिए मैं होस्ट नेम टाइप करूँगा, सीधा होस्ट नेम मेरा आ गया, ठीक है। तो सेम चीज़ अगर वो मुझे पीसी से करना है तो मुझे कहाँ क्या करना पड़ता था, ये टाइम टेकिंग, कंट्रोल पैनल में जाओ, फिर हिट करो, फिर जाके यहाँ पे स्मॉल कैटेगरीज आइकन, फिर यहाँ पे वो सर्च करना पड़ेगा मुझे कहाँ पे है प्रोग्राम्स एंड फीचर्स। तो ये लेंथी प्रोसेस थोड़ा सा। तो सी एल आई अगर यूज़ जो जो इंसान यूज़ करता है तो उसका जो जो स्पीड होता है, नॉर्मल यूज़र जो होता है ग्राफिकल इंटरफेस वाले जो यूज़र होता है उससे थोड़ा सा स्पीड उसका ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है। चलो ये बातें अलग हो गई तो उसको साइड में रखते हैं। चलो तो मैन नेक्स्ट थिंग है मैनेज अपडेट्स। अपडेट जो है आपको मैनेज करने की ज़रूरत नहीं है, ये Elastic Beanstalk उसके अपडेट मैनेज करेगा। हेल्थ मॉनिटरिंग, हेल्थ मॉनिटरिंग मतलब आपने एक एप्लीकेशन आपका सर्वर पे डाल दिया तो सर्वर जो है कभी क्रैश होना या फिर कुछ अन्य जो अन्य कारण, मतलब बहुत सारे रीजंस होते हैं जो जहाँ पे जो सर्वर है उसका थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन होगा या फिर क्रैश होने के चांसेस होते हैं। तो इस इस इन केस में क्या होता है, जो उसका जो हेल्थ चेक जो होता है इंस्टेंस, फॉर एग्जांपल आपने इंस्टेंस आपने लॉन्च किया, उसका जो पीरियडिकली आपको हेल्थ चेक करना होता है। For example one month, two month, three month आपको उसका हेल्थ चेक करना होता है। तो हेल्थ चेक में अगर कुछ उसका कमियाँ आती है या फिर कुछ प्रॉब्लम आता है तो हेल्थ, ये सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे, आपको अगर मैनुअली आपने इंस्टीट्यूट इंस्टेंस बनाया होता तो आपको ये सारी चीज़ें आपको खुद से करनी पड़े पड़ती है। तो वही आप Elastic Beanstalk के साथ जाते हो तो ये सारी चीज़ें AWS मैनेज करेंगे। ओके ओके इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट्स, तो कुछ एप्लीकेशंस होते हैं I D like for example Eclipse हो गया, विजुअल स्टूडियो हो गया, हाँ ये सारे, ये सारे जो है I D applications होते हैं। तो हम उसके थ्रू हम क्या करते हैं, हमारे जो डेवलपर्स टीम जो होती है तो वो लोग अपने कोडिंग या फिर आपको जो एक bugs, debugs, whatever the things, मुझे उतना डेवलपमेंट के बारे में कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो लोग हैंडल कर लेते हैं। तो उनके लिए उसको प्लेटफॉर्म चाहिए, I D application जो है उसका जो Elastic Beanstalk के साथ इंटीग्रेट होना चाहिए, सो सो दैट वो क्या वो लोग आपका अपना जो चेंजेस है सारे चेंजेस कर पाए। तो ये, ये भी चीज़ें जो है ईजिली वो कर सकते हैं बाय यूजिंग Elastic Beanstalk. ठीक है, सिक्योरिटी फीचर्स, सिक्योरिटी फीचर्स जो होता है तो ऑब्वियसली आपका जो डेटा है Elastic Beanstalk आप यूज़ कर रहे हो तो उसमें होता है सिक्योरिटी कंसर्न। फॉर एग्जांपल तीन, फॉर एग्जांपल मेरे, मेरे जो ऑर्गेनाइजेशन में है तीन टीम है, एक हो गया डेवऑप्स टीम हो गई, दूसरी हो गई डेवलपमेंट की टीम और थर्ड है डेटाबेस वाली टीम। तो मैं डेटाबेस वाली टीम को अगर मैंने फुल एक्सेस दे दिया पूरा मेरे इलास्टिक, मैं मतलब मेरे जो सर्वर है उसको फुल एक्सेस अगर दे दिया तो वो लोगों को <clears throat> कुछ मतलब वो लोगों को पता नहीं होता कि क्या करना है। अगर कुछ गलती ने वो गलती से उन लोगों ने अगर सर्वर ही मेरा स्टॉप कर दिया तो ये सारी चीज़ें हम चाहेंगे नहीं, हम या कोई भी नहीं चाहेगा कि आपका जो है जितना आपने मेहनत से बनाया है वो कोई एक सेकंड में डिस्ट्रॉय करे, तो किसी को भी अच्छा नहीं लगता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप सिक्योरिटी कंसर्न आता है, जिस बंदे को जिसका नॉलेज है उसी को वही टास्क जो है हमको स्पेसिफाई करना होता है। ठीक है, तो उसके लिए जो होता है ये जो होता है आई एम, आई एम जो होता है आइडेंटिटी एंड एक्सेस मैनेजमेंट, जो होता है AWS का एक फीचर है। तो यहाँ पे क्या होता है, दो टाइप के सर्विसेज होते हैं मतलब AWS के, एक होता है रूट अकाउंट और दूसरा होता है आई एम अकाउंट। तो ये क्या आई एम अकाउंट क्या होता है ये हम अपकमिंग वीडियोस में देखने वाले हैं। ठीक है, तो अभी के लिए इतना ही ध्यान रखिए, सिक्योरिटी फीचर्स भी इसका मैनेज होता है, कौन क्या एक्सेस करेगा कौन क्या एक्सेस नहीं करेगा, ये सारी चीज़ें जो है आप इजीली आपको मैनेज नहीं करना, AWS मैनेज करेगा। कॉस्ट मैनेजमेंट, इलास्टिक मैनेजमेंट जो होता है हेल्प मैनेज कॉस्ट एफिशिएंटली। तो स्केल अप स्केल डाउन जो है ना ऑटोमेटिकली ऑन डिमांड होता है, मतलब आपको अगर रिक्वायरमेंट नहीं है तो स्केल डाउन कर देगा। तीन सर्वर लग रहे हैं, रिक्वायरमेंट खत्म हो गई, एक सर्वर पे आ जाएगा, एंड लाइक दिस वो ऑटोमेटिकली आप अपना काम करेगा, ठीक है। तो ये हो गई ओवरऑल जो Elastic Beanstalk जो है उसकी जो थ्योरी। तो इसमें मेन बात क्या होता है, Elastic Beanstalk जो है platform as a service होता है, उसमें सभी चीज़ें, सर्वर हो गया, डेटाबेस हो गया, सारी चीज़ें जो है आपको उसके टेंशन लेना नहीं, आपको सिर्फ आपका कोड जो होता है कोड पे फोकस करना है। आपका कोड हो गया, एप्लीकेशन रिलेटेड जितना भी डेटा जो है उसको आपको फोकस करना है मेनली, और आपको सिर्फ वहाँ पे प्लेटफॉर्म पे आपको प्रोवाइड करना है। आपका कोड हो गया, एप्लीकेशन का जो डेटा है आपको प्रोवाइड करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाएगा। In short AWS Elastic Beanstalk का काम यही होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम देखते हैं प्रैक्टिकली, हम एक सैम्पल एप्लीकेशन AWS के प्रोवाइड ही होता है, वही सैम्पल एप्लीकेशन हम एक बनाएंगे Elastic Beanstalk में और उसको देखते हैं कुछ एरर आती है कुछ और, और भी डीप में जानेंगे Elastic Beanstalk, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही, चलो थैंक यू।